दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं हांगकांग ओडीडी सीरीज का जो ये मुकाबला स्टार्ट होने वाला है PAHK vs KCC के दरमियान में जो ये मुकाबला होगा। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग जानकारी देंगे, आपको बताएंगे PAHK के और KCC के कौन से खिलाड़ी आपको इस मैच में ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आएंगे। दोस्तों जितने भी प्लेयर्स हैं सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर यहां पे आपको कंप्लीट 10 ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, कौन से बॉलर 4 से 5 ओवर तक गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे, कैप्टेंसी के लिए किसको लेना सही रहेगा दोस्तों, वाइस कैप्टेंसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं, सारे खिलाड़ियों का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स अगर आप इस मैच में एक शानदार टीम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको शुरू से अंत तक देखना होगा, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारी इंपॉर्टेंट जानकारी मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट दोस्तों, अगर आप चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पे आप क्लिक कर दे, फिर यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पे क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी आप लोग सेलेक्ट कर लेना। देखो दोस्तों इससे क्या होगा ना कि अगला वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधा नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। तो एक लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करें। और सबसे जरूरी बात है कि हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। देखो जितने भी हमारे नए मेंबर जुड़े हैं दोस्तों, उनसे रिक्वेस्ट है एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि देखो लाइन अप आते हैं तो आपको फाइनल अपडेट वहीं पे मिलता है। आपको यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। इस ग्रुप में दोस्तों अगर आप देखेंगे 37 के से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है, तो आपको कर लेना चाहिए ज्वाइन, क्योंकि देखो मैं अभी ना इस वीडियो के अंदर सारे खिलाड़ियों का बैटिंग ऑर्डर के साथ स्टेट्स बताऊंगा और लास्ट में इस वीडियो के अंत में एक टीम हम लोग यहाँ पे तैयार करेंगे जो फाइनल टीम रहेगा। लेकिन फिर भी उस टीम में अगर एक भी चेंजेस होते हैं तो मैं आपको यहाँ पे अपडेट कर दूंगा फाइनल टीम। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा। मैंने दो जगह आपको लिंक शेयर कर दिया है, कहीं पे भी क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए अब हम लोग स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे मैच वेन्यू से। देखो दोस्तों ये जो मुकाबला है ना, ये कॉलोन क्रिकेट क्लब में ये मुकाबला होगा हांगकांग में, और ये जो मैच है ना, यहाँ का पिच रिपोर्ट अगर आप देखोगे तो बैलेंस पिच है, बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और खास कर यहाँ पे देखेंगे स्पिनर्स ने काफ़ी कमाल के विकेट निकाले हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेन यहाँ पे स्पिनर्स को अपने टीम में फोकस करना दोस्तों, उनको अपने टीम में लेने का कोशिश करना। बाकी वेदर रिपोर्ट की बात करेंगे, थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे बादल देखने को मिलेगा इस ग्राउंड पर, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान में रखते हुए टीम क्रिएट करना। बाकी बारिश होने के बहुत कम चांसेस रहेगा। फिर भी PAHK की बात करेंगे दोस्तों, तो PAHK की टीम ने एक मैच अभी तक इस सीरीज के खेला है, जो कि URS के खिलाफ ये मुकाबला हुआ था। 224 रन बनाए थे, इसमें पूरी टीम ऑल आउट हो गया था, दोनों ही टीम ऑल आउट हुआ है। लेकिन यू आर एस सी की टीम की बात करेंगे जो कि मात्र 150 रन पे ये पूरी टीम यहाँ पे मतलब ऑल आउट हो गया था, देख सकते हैं। पहले मैच में काफ़ी बढ़िया तरीके से PAHK की टीम ने विन करा है दोस्तों। यहाँ पे जो ओपन करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, यहाँ पे मनजिंदर सिंह जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज रहेंगे, इन्होंने 7 रन बनाए थे लास्ट मैच में, लेकिन ये टीम की ना ओपन करेंगे, ये चीज आप थोड़ा ध्यान रखना। अच्छे बल्लेबाज है, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, इनको मिस नहीं करना। बाकी अहमद खान की बात करेंगे, ये टीम के ओपन करते हुए देखेंगे, ये भी इन्होंने दोस्तों अगर आप देखोगे तो 12 रन बनाए, ये भी टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे, तो इनको भी मिस मत करना। दोनों के दोनों टीम के टॉप पे आपको बल्लेबाजी करते हुए देखेंगे, ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों। बाकी बात करें अनस खान के बारे में, ये टीम के मिडिल ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हैं दोस्तों। 4 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे, 7 रन बनाए थे, इसमें 40 रन खर्च किए थे, कोई विकेट इसमें नहीं मिला है। 10 ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ये काफी अच्छी बात है। ये 10 ओवर तक कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, विकेट लेने के चांसेस बना रहेगा, बिल्कुल आप इनको ड्रॉप मत करना। ओडीआई का मैच है, बल्लेबाजी भी 4 नंबर पे करते हुए दिखेंगे, ज्यादा दूर बल्लेबाजी नहीं करेंगे, तो इनको आप अपने टीम में सेलेक्ट करते हुए चलना। बाकी बात करें कैसे पे हसीब मोहम्मद के बारे में, टीम का सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे, कोई बॉलिंग करते हुए नजर नहीं आने वाले हैं, लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं करा है, 1 रन इन्होंने बनाए, इनको ड्रॉप करते हुए चलो। फिलहाल हसन खान मोहम्मद की बात करेंगे, 6 नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, अच्छे रन बनाए दोस्तों, सत्ताईस या पे, तेईस रन बनाए थे और 2 विकेट इसमें निकाले भी हैं, 31 रन खर्च किए हैं दोस्तों पूरे 10 ओवर की गेंदबाजी में। ये अच्छा ऑप्शन रहेगा जो गेंदबाजी कंप्लीट ओवर बॉलिंग के साथ साथ यहाँ पे गेंद, बल्लेबाजी भी आपको करते हुए दिख जाएंगे, तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, बेस्ट चॉइस रहेगा। मोहम्मद की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मोहम्मद जो कि 8 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए 19 रन बनाए हैं पहले मैच में, 5 विकेट अपने नाम किए थे, 34 रन खर्च करते हुए दोस्तों इन्होंने 9 ओवर तक बॉलिंग करा था, 5 विकेट अपने नाम किए, बहुत ही शानदार गेंदबाजी इन्होंने करा है, बिल्कुल भी इनको ड्रॉप मत करना। डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं और आपको पता होगा कि डेथ ओवर पे थोड़ा विकेट लेने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाता है। बाकी इनको ड्रॉप करेंगे, 7 नंबर पे बल्लेबाजी इन्होंने करा है और कुछ खास स्कोर नहीं कर पाए हैं। मोहम्मद रवीज की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर इनका स्टेट जो कि 5 नंबर पे इन्होंने बल्लेबाजी करा, ये 7 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए 2 रन, 5 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए 1 रन, इन दोनों को फिलहाल हम लोग ड्रॉप करते हुए चलेंगे। मोहम्मद वहीद की बात करेंगे तो 9 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए इस पे पहले मैच में 1 रन बना के 1 विकेट निकाले हैं, फिर यहाँ पे 7 ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी कराया दोस्तों इन्होंने, और 7 ओवर पे गेंदबाजी करते हुए अगर आप देखेंगे फ्रेंड्स तो 1 विकेट इनको मिला था। तनवीर अफजाल की बात करेंगे, टीम के कैप्टन रहेंगे, टीम के 3 नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए 64 रन बना के 2 विकेट निकाले हैं। फिर दोस्तों यहाँ पे 9 ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी ये करते हुए नजर आए थे, याद रखना ये बहुत ही सुपर बल्लेबाज है, टीम के कैप्टन है, ये चीज सबसे ज्यादा मायने करेगा। टीम के 3 नंबर पे बल्लेबाजी के साथ साथ अच्छे स्कोर करा है पहले मैच में और 2 विकेट निकाले भी थे, इनको कैप्टनसी के लिए हम लोग आगे चलकर लेंगे, तो ये चीज थोड़ा ध्यान रखना, बहुत अच्छे खासे खिलाड़ी है। जिसन अली जो कि आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, टीम का फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए 63 रन का बड़ा पारी खेला था, तो इनको भी अपने टीम में मिस मत करना, बहुत ही सुपर ऑप्शन रहने वाले हैं।
तो ये था जानकारी दोस्तों यहाँ पे PAHK का स्टेट्स। लेकिन KCC की बात करेंगे तो KCC की टीम ने दो मैचेस खेला है। पहला मुकाबला DLSW के खिलाफ हुआ था जो कि 174 रन का टारगेट इन्होंने दिया था, ये भी टीम ऑल आउट हुआ था पूरे, और यहाँ पे इनके ओपोनेंट्स टीम को मात्र 87 पे पूरा समेट लिए थे और पहले मैच में काफी बढ़िया तरीके से विन किया है। लेकिन सेकंड मैच की बात करेंगे दोस्तों KCC और HKCC के खिलाफ जो मैच हुआ था तो यहाँ पे जीत की बात करेंगे तो HKCC की टीम ने विन करा है। तो यहाँ पे जो ओपन करते हुए दिखे थे जैमी जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज रहे थे दोस्तों। जैमी जो कि विकेट कीपिंग में नजर आए थे, 37 रन का बड़ा पारी इन्होंने खेला था दोस्तों। इस मैच में खेलेंगे तो याद रखना टीम के ओपन करते हुए दिखेंगे, टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है। बाकी टॉम की बात करेंगे दोस्तों, ये सेकंड मैच में अगर आप देखोगे 54 रन का बड़ा पारी इन्होंने खेला टीम के, ये भी टॉप पे बल्लेबाज करेंगे। मोहम्मद खान जो कि अगर आप देखेंगे दोस्तों पहले मैच में देखो यहाँ पे इनको ना पहले मैच में इनको ट्राई नहीं किया गया था, याद रखना। दूसरे मैच में यहाँ पे ये खेले थे, पहले मैच में जहाँ पे 51 रन का बड़ा पारी खेला था और दूसरे मैच में यहाँ पे दो रन बनाए। दोनों के यहाँ पे तीनों के तीनों देखोगे ना टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे, ये चीज ध्यान रखना। तीनों के तीनों अच्छे फॉर्म पे हैं और अच्छे लय से रन स्कोर करते हैं दोस्तों, अच्छे फॉर्म पे नजर आ रहे हैं तो बिल्कुल ट्राई करते हुए चलना। बाबर हैत की बात करेंगे, टीम का फर्स्ट राउंड का बल्लेबाज है, पहले मैच में सत्रह रन बनाए दोस्तों, दूसरे मैच में देखोगे सात रन बनाते हुए आ रहे हैं। टीम का फर्स्ट राउंड का बल्लेबाज, इनको ट्राई कर सकते हैं। बाकी सिमनदीप सिंह की बात करेंगे, टीम का सेकंड राउंड का बल्लेबाज है, पहले मैच में तीन रन फिर एक रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। आपको दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए देखेंगे टीम का दोस्तों दो ओवर तक गेंदबाजी कर रहा है, टीम के सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करेंगे, ये थोड़ा ध्यान रखना, भले फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा हो लेकिन टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। वहीं दोस्तों अगर बात करेंगे नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में जो कि यहाँ पे मीडियम फास्ट बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं, एजाज खान जो कि थर्ड डाउन का बल्लेबाज है, अट्ठारह रन बनाए थे दोस्तों, यहाँ पे कोई विकेट नहीं मिला। फिर यहाँ पे सिक्सटी थ्री रन बना के एक विकेट निकाले हैं, आठ ओवर तक कंप्लीट बॉलिंग करते हुए नजर आए थे। अच्छे फॉर्म पे यहाँ पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, देख सकते हैं हाफ सेंचुरी भी लास्ट में जड़ा है, इनको बिल्कुल भी आप मिस नहीं करना अपने टीम से। वकास की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे वकास बरकत जो कि स्पिनर है, टीम के फोर्थ रन पे बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में आठ रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे सत्ताईस रन बना के एक विकेट निकाले हैं, ये आपको चार ओवर तक गेंदबाजी करेंगे, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। बाकी डेन की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैच में देख सकते हैं बैटिंग से फ्लॉप रहे थे, बॉलिंग से एक विकेट निकाले हैं, फिर यहाँ पे बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहे, ये कहीं ना कहीं एक अच्छा ओवर करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, जो कि यहाँ पे स्पिनर है तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी जसन की बात करें, जैसे डेविडसन की बात करेंगे जो कि छह नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, फास्टर है, कोई विकेट इनको नहीं मिला है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था स्पिनर को थोड़ा अधिक सपोर्ट देखने को मिल रहा है, लेकिन गेंदबाजी कंप्लीट ओवर करेंगे तो कहीं ना कहीं ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। बाकी बात करेंगे अहन त्रिवेदी के बारे में, टीम के सात नंबर पे बल्लेबाजी करते स्पिनर है दोस्तों, देख सकते हैं पहले मैच में तीन विकेट, दूसरे मैच में सात रन बना के दो विकेट निकाले हैं। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था स्पिनर्स काफी बढ़िया विकेट निकाल रहे हैं और रिजल्ट आप देख भी रहे हो, तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं, अच्छा ऑप्शन रहेगा। अतीक इकबाल की बात करेंगे दोस्तों, आठ नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए पांच रन बना के एक विकेट पहले मैच में निकाले हैं, फिर देखोगे दोस्तों तो सात रन बना के यहाँ पे तीन विकेट मिला है, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। ये भी बहुत ही शानदार बल्लेबाजी गेंदबाजी करते हुए देखेंगे, टीम का कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हैं तो ट्राई कर सकते हैं। विकास शर्मा जो कि मीडियम फास्ट करेंगे, एक विकेट पहले मैच में मिला था, दूसरे मैच में कोई विकेट नहीं मिला, दो ओवर तक गेंदबाजी करते हैं। अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हैं दोस्तों तो कर सकते हो, जो गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, लेकिन गेंदबाजी कम ओवर कर रहे हैं तो अगर आप इनको ड्रॉप भी कर रहे हो तो कर सकते हो, क्योंकि इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों का स्टेट्स और लेने का मतलब किसको लेना है नहीं लेना है मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है।
बारह से तेरह खिलाड़ी को मैंने अपने टीम में ट्राई करने का आपको ये बोला है दोस्तों, जिसमें से जो आपको बेस्ट लगेंगे प्लेइंग इलेवन को आप ले सकते हैं, जो सबसे सुपर ऑप्शन रहने वाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं काफ़ी कुछ आपको जानकारी मिला होगा इस वीडियो के अंदर इस मैच से रिलेटेड। तो भाइयों वीडियो को ना एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी सपोर्ट मिलता है मेरे भाई। तो वीडियो को एक लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना। और जो भी भाई हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। बाकी चलिए भाइयों हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। देखो मैंने आपको क्लीन तरीके से दोनों ही टीमों के सारे सारे खिलाड़ियों का परफॉर्मेंस मैंने आपको बताया है। जिसने वीडियो को शुरू से देखा होगा उनको सारी चीज़ें भी पता होगा दोस्तों, और उनका रिजल्ट बिल्कुल सही होने वाला है, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर देखना आपको भी ज़रूरी है और आप अपने हिसाब से एक दो खिलाड़ियों को एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैं जेड अली को अपने टीम में ट्राई करूंगा। देखो रीज़न आपको पता है, पीएच के टीम की तरफ से टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हैं, अच्छे फॉर्म पे नजर आ रहे हैं, तो इनको अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे। बाकी बैटिंग की बात करेंगे तो मैंने तीन इंपॉर्टेंट बैट्समैन को हाई इंपॉर्टेंट बताया था, जिसमें से बी हयात इंपॉर्टेंट है, एम सिंह टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आएंगे, एम खान को मैं ट्राई कर रहा हूं। बाकी ऑप्शन अगर आप देखोगे तो एच खान एक अच्छा चॉइस रहेगा, अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हैं, अदरवाइज आप इन तीनों को ही यहाँ पे ट्राई करो जो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। लेकिन ऑलराउंडर की बात करेंगे दोस्तों तो मैंने यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर को अपने टीम में ट्राई कर रखा है। यहाँ पे अगर बात करेंगे टी अफजाल के बारे में, इनको कैप्टनसी के लिए मैंने आपको सेफ बताया था। रीजन आपको पता है, टीम के टॉप पे बल्लेबाजी के साथ साथ दस ओवर तक कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। ए खान बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। यहाँ पे दोस्तों अगर बरकत की बात करेंगे, डब्ल्यू बरकत, जो कि ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। बाकी का स्टेट्स कुछ खास नहीं मैं ड्रॉप करूंगा। ए खान के बारे में आप भी जानते हैं, अगर आप इनको लेना चाहते हो तो याद रखना थोड़ा रिस्क रहेगा। मेरे हिसाब से देखो तो ए खान के यहाँ पे ड्रॉप करके आप बॉलिंग पे ज़्यादा ट्रस्ट कर सकते हैं, जो कंप्लीट दस दस ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। एम हसन जो टीम के मेन गेंदबाज है, कंप्लीट ओवर बॉलिंग करेंगे। पीएच के टीम की तरफ से ये भी कंप्लीट ओवर बॉलिंग करने वाले हैं, एक बॉल अच्छा चॉइस रहने वाला है, इनको ट्राई करेंगे। ए त्रिवेदी का भी ऑप्शन काफी सेफ रहेगा दोस्तों, ये भी कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, तो इनको भी अपने टीम में हम लोग ट्राई कर रहे हैं। बाकी देखो यहाँ पे अगर आप इनको ट्राई करना चाहते हैं, ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा, अगर आप ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं, जो गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। कैप्टनसी के लिए मैंने आपको पहले कहा था कि यहाँ पे टी अफजाल सबसे बेस्ट रहेंगे और वाइस कैप्टनसी के लिए ए खान के साथ मैं जा रहा हूँ, ये भी आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखने वाले हैं। तो दोस्तों इस टीम को फिलहाल आप सेव कर लो अपने टीम में। यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है लाइनअप आने के बाद तो मैं आपको टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। जिसने ज्वाइन कर लिया है सही है, जिसने नहीं करा है दोस्तों अभी भी टाइम है, जल्दी से ज्वाइन कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में भी लिंक मिल जाएगा। तो मैंने दो जगह आपको लिंक शेयर कर दिया है, कहीं पर भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपने ज्वाइन कर लिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, शुक्रिया, thanks for watching.